Welcome to my channel. आज हम बचे हुए आटे से पापड़ बनाना सीखेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। अभी हम एक बाउल में आटा मिक्स कर लेंगे। ये हमने तीन कटोरी आटा लिया है। अब हम इसमें आधी कटोरी जीरा डालेंगे, आधी कटोरी से भी कम चिली फ्लेक्स डालेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब हम इन तीनों चीज़ों को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसमें एक भी लम्स ना रहे। अगर लम्स रहेंगे तो हमारे पापड़ प्लेन नहीं बन पाएँगे। ठीक है, तो ये देखिए हम लोग अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। एक कढ़ाई में हम लोग पानी बॉईल करने रख देंगे। पानी बॉईल हो रहा है तब तक एक प्लेट में हम ऑयल लगा लेंगे। अब ऑयल लगाने के बाद हम इसमें पापड़ का जो मिक्सचर हमने रेडी किया है उसे डाल देंगे। इस टाइप से आपको शेप में डालना है। ये देखिए ये प्लेट मेरी काफ़ी बड़ी है तो इसमें मैंने चार पापड़ बना लिए हैं। पानी हमारा बॉईल हो गया है। अब हम इसमें प्लेट रख देंगे। ये देखिए ये मैंने प्लेट रख दी है। अब हमें इसे steam पर बनाना है, इसलिए ऊपर से एक प्लेट ढक देंगे और ये पाँच से दस मिनट में हमारे पापड़ बनके रेडी हो जाएँगे। ये देखिए हमारे पापड़ बन गए हैं। अब हम इसे नीचे उतार के थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम नाइफ़ की हेल्प से इसे निकाल के एक अलग प्लेट में रख लेंगे और अब हम इसे धूप में सुखा लेंगे। इसे हम एक दिन धूप में सुखाएँगे जिससे ये अच्छे से सूख जाएँगे और सूखने के बाद ये देखिए तलने के लिए रेडी है। तो इस टाइप से आप steam पर भी बचे हुए आटे से पापड़ बना सकते हैं। Thank you. Please like and subscribe.